स्वागत है आप सभी का rasu ki rasoi में। तो आज बनाएँगे maggi जो झटपट से बहुत ही जल्दी बन जाती है, कम सब्जियों में, कम मसाले में। तो लिए हैं चार पैकेट maggi, मटर, दो हरी मिर्च और दो प्याज। आप चाहो तो और भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं, पर ये कम सब्जियों वाली maggi बना रहे हैं। कभी कम सब्जियाँ होती हैं तो इस प्रकार से आप भी बनाइए। तो चलिए वीडियो को पूरा देखिए, स्किप मत करिए। लिए दो प्याज, इन्हें छील के कट कर लेंगे। इन्हें थोड़ा लंबा लंबा काटना है, बिल्कुल छोटा छोटा कट नहीं करना है, इसे लंबाई में थोड़ा कट करना है। ये देखिए इस प्रकार से काट लेंगे। तो ये देखिए हमारी सभी प्याज कट चुकी है। अब काट लेंगे बिल्कुल छोटा छोटा हरी मिर्च को। अगर आपके बच्चे हरी मिर्च नहीं खाते, कड़वा नहीं खाते, तो आप हरी मिर्च स्किप भी कर सकते हैं या कम डालिए इसकी जगह। लिए मटर, मटर को भी छील लिया है। अब रखेंगे भगोने में गर्म पानी करने के लिए। तो ये maggi पहले उबाल के ही बनाएंगे, साथ में नहीं उबालना है। तो इसमें डालेंगे दो गिलास पानी, बस दो गिलास पानी ही काफ़ी है maggi उबालने के लिए चार पैकेट के हिसाब से। इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, हाफ स्पून के बराबर, बस इतना ही डालना है। अब डालेंगे थोड़ा सा, आप रिफाइंड तेल भी डाल सकती हैं या सरसों का तेल, इससे maggi चिपकती नहीं, एक एक बनी रहती है अच्छे से। पानी गर्म हो जाए, इसमें डालेंगे मटर। मटर को पानी के साथ ही उबाल लेना है, क्योंकि मटर उसमें पकाएंगे maggi के साथ, प्याज में डालेंगे तो वो चकने लगती है, भागने लगती है। अब डाल देंगे इसमें maggi. पानी गर्म हो गया तो आप maggi तोड़ के भी डाल सकती हैं, ऐसे भी डाल सकते हैं। अगर आपके बच्चे ज़्यादा छोटे हैं तो आप तोड़ के ही डालिए, बच्चों को खाते नहीं बनता है अच्छे से। तो ये देखिए पाँच मिनट में एक खौल आ जाएगी तो ये maggi उबल जाएगी। तो maggi को हाथों से कट कर कर देख लेंगे, ये हाथों से कटने लगे नाखून से तो ये maggi उबल चुकी है, कट रही है ना। तो बस इतनी ही maggi को उबालना है और ज़्यादा बॉयल नहीं करना है इसे, नहीं तो ये बनाने में चिपकने लगती है, मैश हो जाती है पूरी। तो इसे बस नब्बे परसेंट ही कुक करना है बस। इसमें देखिए मटर भी साथ में उबल चुकी है, तो maggi झटपट से बन भी जाएगी, नहीं तो मटर पकाते तो टाइम भी लगता उसमें। तो ये छेद वाली छन्नी में निकाल लिया है maggi को। अब रखते हैं कढ़ाई, कढ़ाई में डालते हैं तेल सरसों। बस तेल थोड़ा ही काफ़ी है, थोड़ा ही डालना है, इसमें कम ही लगेगा। तेल गरम हो जाए तो इसमें डाल देंगे जीरा। जीरा थोड़ा चटक चुके हैं, अब इसमें डाल देंगे प्याज। तो थोड़ा प्याज भूनेगी। अब डालेंगे इसमें हरी मिर्च। प्याज को बहुत नहीं जलाना है, बिल्कुल रेड नहीं करना है एकदम। देखिए अब डालेंगे इसमें maggi masala, दो पैकेट maggi masala भी डालना है, दो पैकेट डालेंगे बाद में। अब इसमें नमक बिल्कुल नहीं डालना है, maggi उबालते समय डाल दिया था और maggi masala में भी नमक होता है, तो नमक नहीं डालेंगे, नहीं तो नमक ज़्यादा लगेगा आपको maggi में। अब डाल देंगे maggi उबली हुई।
बस इसे चार से पाँच मिनट इसी प्रकार चलाते रहिए। इसे छेद वाली वो होती है ना चम्मच, इससे चलाइए तो आपको आसानी से चलाते बन जाएगी। अब डालेंगे इसमें दो बचे हुए थे ना maggi masala, वो डाल देंगे। ये डाल दिए हैं। अब डालेंगे इसमें maggi masala, ये मिलता है ना मैजिक maggi masala, आप ये ज़रूर डाल दीजिए। अगर आपको नहीं डालना है पर नहीं डाली, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है मैगी का। तो एक पैकेट डाल दिया है मैगी मैजिक मसाला। अब इसे एक दो मिनट तक और चलाएंगे अच्छे से। तो ये देखिए बिना सब्जियों की भी मैगी बन के हो गई है बिल्कुल तैयार। बस दो तीन मिनट और चलाना है इसे अच्छे से, जितना चलाएंगे तो अच्छे से भुन सी जाती है, तो बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। ना इसमें मिर्च डाली ना और भी कोई मसाले डाले, दो मसाले से मैगी बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। देखिए कितनी खिली खिली हुई मैगी बनी है। तो आप इसे बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, ड्राई ड्राई मैगी है तो लंच बॉक्स में भी दे सकते हो, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो निकाल लेते हैं प्लेट में गर्मा गर्म, है ना, एकदम आपको दिख रही है ना टेस्टी टेस्टी यमी यमी। तो आप भी एक बार इसी तरह से ज़रूर मैगी बनाइए, आपको भी और बच्चों को भी बहुत ही पसंद आएगी। आपके घर में अगर सब्जियां नहीं है तो आप बस प्याज बस डाल के मैगी बना सकते हैं। आपके पास मटर भी नहीं है तो मटर मत डालिए, स्किप कर दीजिए। तो खाइए गर्मा गर्म मैगी सर्दियों में और मैगी का मज़ा लीजिए। अगर आपको हमारी मैगी की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को like and subscribe share ज़रूर कर दीजिए।